हेलो दोस्तो नमस्ते जैसिरी रादे कृष्णा मैं लता सिंग आज आपके साथ कड़ा प्रसाद की रेस्पी सेयर करूंगी कड़ा प्रसाद तीन चीजों से बनाया जाता है घी पिनी और यहूं का आटा कीनों को परावर मात्रा में लिया जाता है आटा आप जिसकी रोटी बनाते हैं वही ले सकते हैं इसके लिए कोई स्पेसल आटे की जरूरत नहीं है बहुत ही टेस्टी बनता है बनाना सुरू करती हूं कड़ा प्रसाद बनाने के लिए झाल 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 प्रसाव का भोग तो लगे गाई प्रसाव का भोग तो लगे गाई कितना सुन्दर लग रहा है एक दम से विखरा विखरा एक कटूरी आटे के कड़ा प्रसाथ को बनाने में 30-25 मिनट लग जाते आप घर में ही कड़ा प्रसाथ बनाएं और खाएं धन्यवाद रादे रादे झाले